कमपोस्ट तयार होने की प्रक्रिया काफी लंबी होती है। उस प्रक्रिया में कुछ सुधार करने से उसे कम समय में भी हार्विस्ट किया जा सकता है। कमपोस्टिंग प्रक्रिया के शुरुवात में बिन के अंदर पहले सूखा कच्रा डाले, इससे नीचे जो होल है वो ब्लॉक नहीं होता, हर बार सूखे कच्रे से गीले कच्रे को कवर करें, सूखी कच्रे की मात्रा गीले कच्रे से जादा रखें, बिन में जितने बार कच्र डालते हैं उतनी बार पुरानी खाट से एक मुठी डाल दीजिए सारे कच्रों को अच्छे से प्रेस कर दें इससे कमपोस्टिंग प्रोसेस स्पीड अप होता है एक बार बिन पूरी तरह से फुल हो जाए तो उसमें और कच्रा ना डाले बीच में एक दो बार वेस्टी कमपोसर के लिक्विट का छिड़काव कर ले बिन फुल होने के 25 दिन बाद कमपोस्ट बिन में सारे कच्रे को एक बार टर्न कर लीजिए और उपर से थोड़ा वेस्टी कमपोसर डाल दीजिए ऐसे करने से कमपोस्ट जल्दी तयार हो जाती है